हेलो एवरिवान वेलकम टू आज चैनल रीड़न ग्रू तो आज चो हम मेडिसिन पढ़ने वाले हैं उसका नाम है टेरेंटूला क्यूबेंसिस यह मेडिसिन स्पाइडर से बनती है और यह एक शॉर्ट से मेडिसिन है तो फटफट इसको कवर कर लेते हैं इसका कॉमन नेम है क्यूबन स्पाइडर यह क्यूबन नाम की स्पाइडर होती है उस स्पीशिस से यह मेडिसिन त्यार होती है तो जैसा कि इसमें बताया हो है कि जो डीजीजिस होती है जिसके अंदर पस ड्रेन करने पड़ते हैं कट लगा कर से जाते हैं लोग कि यह वाला इरॉप्शन है इसको कट लगाकर इसमें से पस वगेरा ड्रेन हो जाए तो वह चीज के लिए यह मैडिसे अच्छा काम करती है आपको वह कट लगाने के ज़रोती नहीं पड़ेगे अगर हम पेशेंट को यह मैडिसें दे दे तो इस मैडिसें से ह वह सारा काम हो जाएगा इतना सर्जन्स नाइफ को यूजलेस करने की पावर है मतलब इतनी पावरफुल यह मैडिसें का एक्षन है देन इन एलन्स की नोट टेरेंटूला हिस्पैनिया एंड टेरेंटूला क्यूबेनिसे बोथ आ गिवन अंडर वान हेडिंग तेरेंटू तो जब आप एलन्स की नोट में पढ़ते हो यह मैडिसें तो इसके अंदर टेरेंटूला एक कॉमन हेडिंग दे के कॉमन मेडिसें के तौर पे उसके सिम्टम बताया हुए इनको डिफ्रेंशियेट निकरा हुआ हुआ तो यहां पे हम डिफ्रेंशियेट करके पढ़ रहे तो तेरेंटूला कॉबहनेस के सिम्टम लूआ कैसे होते हैं धिकने में यह एक बड़ी सी इसके अंदर डार्ग ब्राउन कलर का इसकी होड़ी साथ हेरी और इयरशा टेक्स्चरो सुगा और यह जो बड़ालॉल्स सुमाद सीक जब होगा दिनेक्स पारान वे सना पोईनिस क्लिनिकली इसको हम एंथ्रेक्स, एबसेस, कार्बंकल, फीवर, फैलन, गेंग्रीन, सेप्टिक, फीवर, अलसर, इन सभी कंडिशन में अच्छा काम करती है, यानि कि कोई भी ऐसी इरॉप्शन हो, कोई भी ऐसी ग्रोथ हो, जिसके अंदर पस फॉर्म हो जाती है, पस ट्रेन सेप्टिक कंडिशन हो जाती है, पस एक्यूमिलये हो जाती है, उसमें चाहिए, बस पर उडगिंशन में जहाँ पस बन रही है, वहाँ पर भी टेरिंटूला के अच्छे रीजल्स मिले है, टिक है, हमारे पास यह following जो अब हम symptoms discuss करने वाले है यह symptom उस patient में show हो तो हम इस medicine को use कर सकते हैं first of all atrocious burning pain, stinging pain make the patient restless and compels him to walk at night it is the remedy for pains of death इसमें patient को बहुँ जदा severe type का burning pain होगा pain का character कैसा है burning है stinging type and साथ में patient जो होगा restless feel करेगा इतना दर्द है कि patient बैट नहीं सकता रात को सो नहीं पाएगा उसको उठके चलना पड़ेगा ताकि उसको थोड़ा relief feel हो क्योंकि वो बैठे बैठे उससे pain सहन नहीं होता इस ऐसे type के pain को pain of death भी कहा जाता है जैसे कि मतलब ऐसा दर्द की patient को लगेगा कि वो मरी जाएगा उसे बैठा ही नहीं जा रहा है then next आता है इसमें bluish purplish discoloration of affected part with swelling तो इसमें patient में pain का करेक्टर हमने जैसे discuss किया उसके बाद जो affected part है उसमें bluish और purple color मिल सकता है skin का and swelling भी थोड़ी बहुत मिल सकती है जैसे inflammation है तो उससाब से redness, swelling, pain ये सब तो मिले गई then very early and persistent prostration patient में weakness होएगी बहुत जादा लगातार उसमें एक energy की कमी रहेगी ठीक है बहुत weak feel करेगा उठने का मन नहीं ताकत ही नहीं है बिलकुल भी but pain इतना severe है कि उससे बैठा भी नहीं जा रहा then intermittent septic chills तो patient में क्या होगा कि septic condition हो सकती है बीच बीच में उसको chills आ सकते हैं hyperesthesia relieved by constant movement and some kind of friction तो यहां पे patient को एक hyperesthesia यान की कह सकते हैं कि ज़्यादा pain होगा छोटा-छोटा कोई हलका सा भी कुछ touch हुआ तो उस हलके से touch से भी उसको बहुत severe pain होगा hypersensitivity हम कह सकते हैं या पे वो patient को feel होती है और इससे relief होगा जब वो patient move करेगा moment से इसमें थोड़ा relief मिलता है या किसी तरीके के friction से relief होता है जिसे हमने first symptom में भी देगा कि patient को burning pain है इतना pain है कि वो बैट नहीं सकता उसको उठना पड़ता है चलना पड़ता है उठके तभी उसे relief होता है same way condition is hypersensitivity के अंदर भी दे रखी है कि patient के body part बहुत sensitive हो रखे हैं उसको movement करने से ही उसमें relief feel होता है इतना उससे pain feel होगा and sensitive रहता है then aggravation है night time में करते हैं movement करते हैं तो उसमें उसको relief feel होता है so thank you so much for watching please like, share, subscribe thank you